आज बन रहे हैं बहुत ही मज़ेदार से Bakery Style Cake Rusk घर में, बहुत ही ज़बरदस्त से खस्ता से। आप अपने नाश्ते को बनाइए बहुत ही खस्ता और बहुत ही टेस्टफुल, चाहे वो नाश्ता सुबह का हो या शाम की चाय। अब आप भी बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार से cake rusk घर में, बहुत ही इजी वे में। अपने घर में स्टोर कीजिए, बनाकर रखिए और एंजॉय कीजिए फैमिली फ्रेंड के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। खुश रहें, आबाद रहें, जहाँ भी रहें हैप्पी और हेल्दी रहें। तो मैं हूँ इकरा, आप देख रहे हैं Cooking With Rafiya Odho का चैनल। तो आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार से आसान से cake rusk की recipe. तो वीडियो को एंड तक देखें। यहाँ पर हमने एक बॉल में तीन अंडे शामिल कर देने। तो अंडों को ऐड करने के बाद अच्छी तरीके से मिक्सर की मदद से इसको फेंट लेंगे अच्छी तरीके से। तो यहाँ पर हमने एक मिनट के लिए इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया था, फेंट लिया था। अब इसमें हम चीनी शामिल कर देंगे हाफ कप, आधा कप, और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। अच्छी तरीके से इसको हम फेंट लेंगे ताकि ये सारी चीनी जो है ना वो डिज़ोल्व हो जाए अंडों में। तो अच्छी तरीके से इसको हमने मिक्स कर लिया है। अब इसमें हम आटा शामिल कर देंगे। तो यहाँ पर हमने एक कप मैदा लिया है जिसको अच्छी तरीके से हमने छान लिया था। अब इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसमें हम शामिल कर देंगे बेकिंग पाउडर। तो यहाँ पर हमने डेढ़ चम्मच बेकिंग पाउडर ऐड कर दिया। वेनिला एसेंस शामिल कर देंगे एक छोटा चम्मच, इससे खुशबू बहुत ज़बरदस्त आएगी cake rusk में। अब इन सबको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये बहुत आसान सी रेसिपी, वीडियो को एंड तक देखें ताकि आप हमसे भी ज़्यादा बेहतरीन ये मज़ेदार से cake rusk घर में बनाकर स्टोर कर लें। तो इसको देखिए इस तरीके से हमने मिक्स कर लिया है। अब इसे हम मक्खन शामिल कर देंगे। तो यहाँ पर हमने सौ ग्राम मक्खन लिया, इसको अच्छी तरीके से मेल्ट होने देंगे, यानी कि पिघला लेंगे। तो सौ ग्राम मक्खन इसमें ऐड कर देंगे। अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे। तो अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे ताकि सारा मक्खन जो है ना वो मिक्सचर में, बैटर में अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए और अच्छा सा बैटर इसका बन जाए स्मूथ सा। तो यहाँ पर हम इसको हैंड मिक्सर की मदद से अच्छी तरीके से मिक्स कर रहे हैं। आप चाहें तो इलेक्ट्रिक बीटर की मदद से भी इसको मिक्स कर सकते हैं। तो ये देखिए इसको अच्छी तरीके से अपने मिक्स कर ले कि हमारा मज़ेदार सा बैटर रेडी हो चुका है cake rusk का। अच्छी तरीके से दोबारा इसको मिक्स कर लेंगे। तो ये रेडी हो चुका है बेक होने के लिए। अगर इस स्टेज पे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल पे नहीं हो तो subscribe ज़रूर कर दीजिए, कर दीजिए एक छोटा सा प्यारा सा कमेंट। तो यहाँ पर हमने एक स्क्वायर मोल्ड लिया है, पेन लिया, जिसके ऊपर हमने बटर पेपर को रख दिया है। ऊपर से थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे ब्रश की मदद से। तो सारे साइडों से बीच में इस तरीके से हम ऑयल को लगा देंगे ताकि अच्छी तरीके से जो हमारे इस केक का बैटर है वो अच्छी तरीके से इसमें से लग जाए और अच्छी तरीके से बेक होकर रेडी हो जाए। तो यहाँ पर हम जो है ना मिक्सचर ऐड कर देंगे। अब इस बैटर को हम सारे ट्रे के अंदर फैला देंगे, इस तरीके से बराबर कर लेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स वगैरह ना हो और अच्छी तरीके से इसकी शेप बन जाए। इक्वल साइज में इसको हम फैला देंगे। देखें इस तरीके से हम इसको फैला रहे हैं। इसको थोड़ा सा टेप कर लेंगे।
टैप करने के बाद इसको हम बेक कर लेंगे oven में पैंतीस से चालीस मिनट के लिए। आप अपने oven के मुताबिक इसको बेक कीजिएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मज़ेदार सा cake बन के रेडी हो चुका है, बेक होके रेडी हो चुका है। ये देखें इस तरीके से इसको हम चेक करेंगे तो अच्छी तरीके से cake जो है ना बन के रेडी हो चुका है। इसको थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे और इसको अनमोल्ड कर लेंगे, पैन से बाहर निकाल देंगे। ये देखें इस तरीके से सारे बटर पेपर को हटा देंगे cake के ऊपर से। तो आप देख सकते हैं बहुत ही ज़बरदस्त बेक होके रेडी हो चुका है। अब इसको हम बीच में से इस तरीके से कट कर देंगे। तो है ना मज़ेदार और आसान सी रेसिपी, तो आप भी मज़ेदार से cake rusk घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत आसान है बनाने में और खाने में बहुत ही टेस्टी है, मज़े के हैं। तो इस तरीके से इसको हम छोटे छोटे हिस्सों में कट कर देंगे। इसका हम शेप बना देंगे cake rusk का। देखें आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं, ऐसे भी बहुत ही मज़े का सॉफ्ट सा ये cake बन के रेडी हो चुका है। तो cake rusk को आप छोटे हिस्सों में भी कट कर सकते हैं और इसको मोटे और पतले हिस्सों में भी कर सकते हैं। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसको कौन सी साइज़ दे रहे हैं। तो इसको देखिए इस तरीके से हमने कट कर देना है। तो इस तरीके से सारे cake को हम कट कर देंगे rusk cake की शेप में। तो ये देखिए आप ऐसे भी बहुत ही मज़े के बने हैं। अब इसको हम बेकिंग ट्रे के ऊपर इस तरीके से रख देंगे ताकि अच्छी तरीके से ये rusk cake बन जाए। तो इस तरीके से सारे rusk cake को हमने रख देना है ट्रे के ऊपर और इसको हम बेक होने के लिए रख देंगे दस से पंद्रह मिनट के लिए। जब अच्छी तरीके से ये हमारे rusk cake बेक हो जाएंगे तो इसको हम दस मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि अच्छी तरीके से ठंडे हो जाएं। दस मिनट के बाद देखें कितने क्रिस्पी और कितने मज़ेदार से खस्ता rusk cake बन के रेडी हो चुके हैं। तो ये मज़ेदार से खस्ता से rusk cake आप भी बनाएं घर में, एंजॉय करें फैमिली फ्रेंड के साथ। वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा और इस मज़ेदार से rusk cake ki recipe को ज़रूर शेयर कीजिएगा फैमिली फ्रेंड के साथ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मुझे और मेरी फैमिली को हमेशा की तरह दुआ में ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं एक नई और बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।